नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा, आप देख रहे हैं Medicine king. फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं डिस्प्रिन टैबलेट के बारे में। तो डिस्प्रिन टैबलेट के बारे में जैसा कि आप सभी जानते हैं और इसके टीवी वगैरह में बहुत एड्स आते हैं और बहुत से लोग इसको इस्तेमाल करते हैं सिर दर्द के लिए। पर दोस्तों, हमें बहुत से सब्सक्राइबर के कमेंट आए हैं कि डिस्प्रिन टैबलेट के और क्या इस्तेमाल हो सकते हैं, क्या हमारी बॉडी के ऊपर ये ज़्यादा साइड इफेक्ट करती है और इसके क्या सही इस्तेमाल हैं, वो भी हमें इस वीडियो में बताया जाए। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन को दबा लें, क्योंकि जो वीडियो इस पर अपलोड होती है सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों, इस टैबलेट का इस्तेमाल ज़्यादातर सिर दर्द के लिए किया जाता है और इसको ज़्यादातर सिर दर्द के ही लिए लिया जाता है। और बहुत से लोगों को ये भी पता है कि इसका इस्तेमाल बस सिर दर्द के लिए ही होता है और इसका इस्तेमाल भाई हमें और कोई भी इस्तेमाल इसका इस टैबलेट का नहीं मिलता। पर दोस्तों, इसका इस्तेमाल बहुत से कंडीशन में किया जाता है, वो हम इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले बता दें दोस्तों, इसको ब्लॉकेज खोलने के लिए बहुत ही अच्छा इस्तेमाल इसका किया जाता है। जिसके ब्लड में थक्के जम जाते हैं ब्लड के, जिसको हम बोलते हैं ब्लड क्लॉट हो गया, तो उस कंडीशन में भी डिस्प्रिन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और इसके इस्तेमाल हैं दोस्तों जैसे कि जोड़ों में दर्द होना या फिर मांसपेशियों की अकड़न या रूमेटाइटिस या अर्थराइटिस की प्रॉब्लम, तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा इसका इस्तेमाल दोस्तों दिल के दौरे, जिन पेशेंट्स को हार्ट की प्रॉब्लम होती है, जिनकी सर्जरी वगैरह हो चुकी है, तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट को चलाया जाता है। तो डिस्प्रिन टैबलेट दोस्तों खून पतला करने में बहुत ही अच्छा काम करती है और जिन पेशेंट को सिर में हमेशा दर्द रहता है, जिनको माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है, तो उनको भी इस टैबलेट का इस्तेमाल करना चाहिए। और दोस्तों इसके इस्तेमाल माइग्रेन में बहुत ही अच्छे देखे गए हैं, जिनका आधा सिर दर्द करता है और बहुत ज़्यादा हेडेक पेन होता है, तो उसको डिस्प्रिन टैबलेट हमेशा डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। पर दोस्तों, इसको क्या रोज़ाना लेना चाहिए? तो फ्रेंड्स, मैं ये सजेस्ट करूँगा आप इसको बिल्कुल रोज़ रोज़ इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक भी हो सकती है। क्योंकि दोस्तों ये आपके ब्लड को पतला कर देती है और उसी की वजह से आपको स्टेंट रिलीफ मिलता है, स्टेंट आराम मिलता है, सिर में बिल्कुल दर्द गायब हो जाता है। तो मैं यही सजेस्ट करूँगा आपको रोज़ बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, आपको जब ज़रूरत पड़ती है तभी इस टैबलेट का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों इसके ये थे फ़ायदे, बहुत से फ़ायदे हैं इसके, सिर में दर्द या टांगों के दर्द जैसे मैंने बताया, या फिर ब्लॉकेज वगैरह या दिल की कोई प्रॉब्लम पड़ती है तो उस कंडीशन में भी इसको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। तो दोस्तों मैं यही करूंगा आपसे कि बिना डॉक्टर के कोई भी दवाई या इंजेक्शन का आप, आप इस्तेमाल ना करें, अपनी मर्ज़ी से तो बिल्कुल ना करें, डॉक्टर की निगरानी में ही लें। चलिए अब बात करते हैं डोजेज़ के बारे में। तो डोजेज़ इसके हैं, सुबह शाम भी कई बार इसको लिया जाता है, एक टाइम भी। तो ये डॉक्टर आपको डिसाइड करेंगे कि आपको मॉर्निंग इवनिंग लेना लेना है या फिर एक टाइम ओडी डोज में लेना है।
अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कई पेशेंट पूछते हैं भाई इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होते हैं, तो फ्रेंड्स कई बार इसमें पेट फूल जाता है या मितली उल्टी आती है, अपच होती है, या सीने में जलन होगी, या कब्ज, या त्वचा का रंग काला पड़ना, या फिर पूरे शरीर के ऊपर चकत्ते। तो इस प्रकार के आपको इस डिस्प्रिन टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट दिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपको रिव्यू कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।